Hi everyone, welcome in GurPushp official. तो आज का ब्लॉग स्टार्ट हो रहा है आफ्टरनून से और अभी मैं बनाया है मैंने ये मसाला चाय के लिए। इसमें मैंने ग्रीन वाली इलायची और काली इलायची दोनों को पीस लिया है और इनको मैं सेपरेट ही रखने वाली हूँ क्योंकि कभी-कभी मैंने नज़र के दूध में भी थोड़ा सा ऐड करना होता है। और साथ ही में मैंने मटर निकाले थे, तो ये थोड़े से पुराने मटर भी पड़े थे मेरे पास, तो मैंने सोचा इनको पहले निकाल लेती हूँ। देखिए कितना मॉइस्चर है ना अभी बॉक्स में, तो इसको अच्छे से पोंछ के सुखा के हम जो ये फ्रेश वाले मटर हैं इनको हम ऐड कर देंगे। और जो हमारे पहले बचे हुए मटर थे उनको अच्छे से हम किचन टॉवल में सुखा के फिर इसमें हम ऐड करेंगे, ताकि जो हमारे मटर हैं वो ख़राब ना हों। और आजकल सीज़न की वेजिटेबल है ये, अच्छे से दस दिन तक चल जाती है। तो ऐसे आप भी स्टोर करके रख सकते हो, काफ़ी दिन निकल जाते हैं मटर के साथ। मैं तो ऐसे ही करती हूँ, वरना इनको निकालने में बहुत टाइम लगता है। तो ऐसे इनको स्टोर कर लेती हूँ और जब मन हो तो सब्ज़ी बना लो। तो आज मुझे रिसीव हुए हैं मेरे दो पार्सल्स जो कि मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ये देखिए आज ही रिसीव हुए हैं और इसमें बहुत ही एक स्पेशल प्रोडक्ट आई है, सॉरी दो प्रोडक्ट्स आई हैं और दोनों ही आई हैं सेम ब्रांड से, नेचर फॉर नेचर ब्रांड है, उनकी तरफ से मुझे रिसीव हुए हैं। दो डी टेन स्क्रब्स हैं ये, बॉडी स्क्रब्स, जो कि आप भी परचेज़ कर सकते हो। काफ़ी अच्छे हैं, नेचुरल हैं ये, इनमें नेचुरल इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए गए हैं। और इनकी पैकेजिंग मुझे बहुत ही क्यूट लगी। ये देखिए वुडन के बॉक्स हैं और इनके अंदर एक ग्लास की बॉटल है, फिक्स है वो, और साथ में छोटे-छोटे स्पून भी हैं। बहुत ही अच्छी पैकेजिंग है और इनको आप दोबारा रीयूज़ भी कर सकते हो। और साथ ही में ये एक पैम्फलेट है, इसमें आपको इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं और इंग्रेडिएंट्स ये इसमें जो भी हैं वो नेचुरल हैं। ये वॉलनट एंड चिकपिया है इसमें, ये रीजनरेटर है और दूसरा है आपका हाइड्रेटर। ये दो मैंने यहाँ पे डी टेन स्क्रब मंगवाए हैं। और इनके जो अप्लाई कैसे करना है इनको, वो मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में अप्लाई करके बताऊंगी। तो ये देख सकते हो आप, इनकी पैकेजिंग काफ़ी क्यूट है। और इनको परचेज़ करने के लिए जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से ले देख सकते हो लिंक इनका और आप इज़िली इनको परचेज़ कर सकते हो।
और लंच में हम कहाँ बनाने वाले थे आलू मटर, और प्लान हो गया कैंसिल, तो हमने बना दी कढ़ी। थोड़ी सी दही पड़ी थी, खट्टी हो रही थी तो उसकी हमने कढ़ी बना दी। और पकौड़ियाँ मेरे पास पड़ी हुई थी, यहाँ लोकल मार्केट से मैंने परचेज़ की हुई थी, तो वो वाली पकौड़ियाँ ही ऐड करूँगी। एक्स्ट्रा मैंने पकौड़े नहीं निकाले हैं, जैसे कि मैं हमेशा आलू प्याज वाले पकौड़े निकालती हूँ, लेकिन इस बार नहीं निकाले हैं। आजकल मुझे पकौड़ियाँ खाने का ना बहुत ही मन हो रहा है, तो पकौड़ी वाली कढ़ी खाने मुझे बहुत ही अच्छी लग रही है, तो इसलिए मैंने यहाँ से लोकल मार्केट से परचेज़ की थी पकौड़ी। ये बहुत ही स्पाइसी है, आप इनको ऐसे तो स्नैक्स में खा नहीं सकते, पर कढ़ी में डाल के खाइए तो बहुत ही अच्छी लगती हैं। तो बस फिर यही डाली हमने बॉक्स में और इनको कर दिया है बंद, थोड़ी सी डाल दी है। और अभी हमारी कढ़ी इंजॉय हो रही है मूली के साथ। साथ में मैंने मक्की की रोटी बनानी थी, लेकिन मैंने फिर गेहूं की ही बना दी, नाइट में बन जाएगी। तो अभी वही बोल रहे थे <laughs> कि चलो ठीक है, जो बना दी अच्छी है। तो अभी यही इंजॉय कर रहे हैं कढ़ी। मक्की के खाने का मन था, लेकिन मैं ऑलरेडी बना चुकी थी, तो डिमांड थोड़ी लेट हुई, तो इसीलिए अभी ऐसे ही काम चलेगा। फिर इवनिंग में हमारा प्लान था कुछ बाहर जाने का Dinner के लिए, तो फिर स्नैक्स में थोड़ा हल्का फुल्का पहले मैगी बनाई हमने। ये प्याज, शिमला मिर्च, थोड़ी सी गाजर काटी है, टमाटर है और मटर ऐड किए हैं, और ये मैगी। इसको अच्छे से हमने मसालों में मिक्स कर लेना है।
सिंपल मैगी है, मैंने आगे भी आपके साथ रेसिपी शेयर की हुई है, पर बनती बहुत ही यम्मी है। प्याज ऐड कीजिए, उसके बाद थोड़ी सी शिमला मिर्च ऐड कीजिए, उसको अच्छे से सौते कीजिए और उसके बाद हम ऐड कर देंगे जो भी हमने चॉप्ड की हैं वेजिटेबल्स। टमाटर ऐड कर दीजिए, गाजर ऐड कर।
और फिर Dinner के लिए हम लोग पहुंच गए आउटसाइड और हल्की हल्की बारिश हो रही थी बाहर, तो फिर थोड़ा सा टाइम लग गया हमें। और फिर हमने थोड़ा सा अपना फ़ोटोज़ क्लिक करवाई। पापा काफ़ी टाइम से आए हुए थे, हम लोग बाहर नहीं आए थे घूमने के लिए, तो चलो सोचा कि Dinner करके आते हैं। तो उनको लेके फिर हम लोग आ गए थे होटल और यहाँ पे हमने अच्छे से खूब खाया पिया। नदर ने भी खूब इंजॉय किया, उसने अपना फेवरेट फूड खाया जो भी उसको पसंद है। ये देखिए कितने अच्छे से चेयर पे बैठा है मेरा बेटा और अभी मुझसे मांग मांग के वो खा रहा है। तो पापा ने भी इंजॉय किया फूड, काफ़ी अच्छा लगा। और फिर लेट नाइट हम लोग घर आए, बारिश हो रही थी और नेक्स्ट मॉर्निंग कितनी अच्छी धूप निकली है, ये देखिए बादल पूरे साफ़ हो गए। और ये आ गई है हमारे एरिया में ये बोरिंग वाली मशीन और ये चलेगी आज। यहाँ पे न्यू बिल्डिंग बन रही है, उन्होंने बोर करवाना है। Nadar is very curious to know about machine और वो कॉन्स्टेंटली अपने पापा से और मुझे पूछ रहा है मशीन आई है, क्या करना है इसने, क्या करेगी, कैसे चलेगी, है, क्या करेगी। अब उसको हम लोग उसके जो क्वेश्चंस है उनके आंसर देके उसको सेटिस्फाई कर रहे हैं कि जो उसके मन में क्वेश्चन उठते हैं तो उनके हम अच्छे से आंसर दें, जिसके कि जिससे कि उसको तसल्ली हो जाए कि हाँ मुझे प्रॉपर आंसर मिल गया है। लेकिन जैसे जैसे अभी एज डेवलप होगी तो अंडरस्टैंडिंग तो उसकी धीरे धीरे बढ़ेगी, पर वो हर क्वेश्चन करने लग गया है, अब हर चीज़ के बारे में पूछता है। तो फिर हमने सुबह की मॉर्निंग में टी लेने के बाद फिर मैंने शकरकंदियाँ बॉयल की और ब्रेकफास्ट में आज हमने यही खाई एज ए स्नैक्स, नाश्ता नहीं बनाया। और आज सभी का मन था कि कुछ हल्का फुल्का ही खाया जाए। तो फिर बस ये मैं लेमन लगा रही हूँ, शकरकंदियों को बॉयल किया अच्छे से, उसके ऊपर मैंने चाट मसाला डाला था, थोड़ा सा मैंने नमक डाला था और अभी लेमन ऐड किया है और अच्छे से हमारी चाट रेडी हो गई और सभी ने इसी को ही इंजॉय किया। नदर ने थोड़े से खाए स्पून्स, फिर नहीं खाया उसने। और बोरिंग की मशीन चली है पूरा बारह घंटे, पूरा दिन भर चलती रही। हम लोग बिल्कुल भी बाहर नहीं निकले, बहुत नॉइज़ थी।
और देखिए अभी नाइट हो गई है तो आज का पूरा दिन हमारा ऐसा ही गया। आपको ये ब्लॉग मेरा कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएं। अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्द ही मिलती हूँ न्यू ब्लॉग के साथ। Thanks for watching.